जय श्री राम स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे Linear Transformation. ये एक linear algebra का और एक इम्पोर्टेंट Defination है। सो, इसके बेस पर भी हम एक एग्जांपल भी सॉल्व करेंगे। सो, उससे पहले आपको ये Defination पता होना चाहिए। सो, देखिए मैं फर्स्ट बता देता हूँ, ये जो Defination है Linear Transformation, इसको जानने के लिए आपको vector space पता होना चाहिए। इसका जो वीडियो का लिंक है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और मेरे प्लेलिस्ट पर भी आपको मिल जाएगा। मैंने इसके लिए भी अलग सा वीडियो बनाया है। सो देखिए फर्स्ट आपको उसको समझना पड़ेगा, अदरवाइज ये जो Linear Transformation है ये आपको समझ नहीं आएगा। सो देखिए इसमें u and v ये दोनों vector space है over the field F। F field के ओवर u and v ये दोनों vector space हैं। नेक्स्ट देखिए ये जो mapping है F U tend to V, ये mapping को बोला जाएगा Linear Transformation अगर ये दोनों कंडीशन को ये सेटिस्फाई कर जाता है ये जो mapping है। अगेन Linear Transformation को अदरवाइज हम बोल सकते हैं homomorphism of u into v। ये mapping के हिसाब से हम बोल सकते हैं homomorphism of u into v, हम Linear Transformation बोल सकते हैं, अदरवाइज homomorphism भी बोल सकते हैं। सो देखिए अगर ये जो mapping है ये, ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाए और ये सिंगल कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाए। सो अगर आपका एग्जाम्पल में कोई भी प्रूव करने के लिए दे रखा है कि आपको प्रूव करना है ये जो mapping है ये Linear Transformation है, सो इसके लिए आपको सिंपली ये दोनों कंडीशन को प्रूव करना है और ये सिंगल कंडीशन को प्रूव करना है। अगर आप ये सिंगल कंडीशन को प्रूव करते हो देन आपका जो mapping है ये Linear Transformation हो जाएगा। अदरवाइज अगर ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है देन ये भी Linear Transformation हो जाएगा। सो देखिए फर्स्ट ये जो कंडीशन क्या है मैं बता देता हूँ। इसमें देखिए मैं अगेन बताता हूँ, एफ जो फील्ड है उसके जितने भी एलिमेंट्स आएंगे उन सभी को बोला जाएगा स्केलर्स, एंड ये जो यू एंड वी ये जो दोनों vector space हैं इनके जितने भी एलिमेंट्स आएंगे उनको बोला जाएगा vectors. So for all a belong to F and alpha beta belong to U के लिए यू आपका डोमेन vector है। सो इसका जो फर्स्ट कंडीशन आ जाएगा F alpha plus beta, alpha beta किसमें है, डोमेन vector यू में। F alpha plus beta equal to F alpha plus F beta होना चाहिए। अगेन इसका सेकेंड कंडीशन क्या है, F A alpha equal to A into F alpha, ये होना चाहिए, जिसमें आपका alpha belong to U and A belong to F, A आपका स्केलर्स है। सो हमने इसको बाहर निकाल दिया है। नेक्स्ट देखिए ये दोनों फॉर्मूलाज है। अगेन इसका अनदर कंडीशन जो है वो है F A alpha plus B beta equal to A into F alpha plus B into F beta, जिसमें A B belong to F and alpha beta alpha beta belong to U. So ये था आपका linear transformation का कंडीशन। सो देखिए मैं हम ये जो एग्जांपल है इसको सॉल्व करते हैं। इसमें क्या दे रखा है, so that the mapping F V three R to V two R defined by F A B C equal to A minus B A plus C is linear. So ये जो mapping आपको दे रखा है उसके अकॉर्डिंग जो अभी आपका फंक्शन दे रखा है उसको आपको प्रूव करना है कि ये linear है। Linear का मतलब linear transformation है। सो स्टार्ट करते हैं इसका प्रूफ। सो देखिए फर्स्ट आपका mapping दे रखा है, here F V three R to V two R defined as above is said to be linear. So आपको linear प्रूव करने के लिए हमने जो दो कंडीशन हमने अभी पढ़ा कि आपका जो दो कंडीशन है F alpha plus beta equal to F alpha plus F beta and F A alpha equal to F A F alpha. So ये दोनों कंडीशन को ये जो mapping है ये सेटिस्फाई करना चाहिए किसके लिए, linear होने के लिए। सो ये अगर आपका linear प्रूव करना है देन आपको ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करने के लिए ये आपको प्रूव करना है कि ये दोनों कंडीशन को ये जो mapping है ये सेटिस्फाई करता है linear transformation होने के लिए, जिसमें A belong to F, alpha beta belong to V three R. So हमको क्या करना पड़ेगा, ये जो अल्फा एंड बीटा हमको सपोज करना पड़ेगा किसमें, डोमेन सेट में। डोमेन जो vector है, डोमेन vector ये क्या है, वी थ्री आर. सो इनमें तीनों एलिमेंट रहेंगे। सो हमने सपोज किया कि let alpha equal to A one, A two, A three, beta equal to B one, B two, B three. Again हमने क्या सपोज किया, A belong to F. So हमको प्रूव करना है ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना है, इसके लिए सो हमने ये दोनों को हमने क्या किया, सपोज किया। देखिए नेक्स्ट हम क्या करेंगे, फर्स्ट जो कंडीशन है F alpha plus beta, so हमने ले लिया F alpha plus beta. So देखिए हमको प्रूव करना है F alpha plus F beta. So start करते हैं। हमने क्या किया कि ये जो अल्फा एंड बीटा ये दोनों का जो वैल्यू हमने फर्स्ट अज्यूम किया था उन दोनों को हम इसमें पुट करेंगे। सो देखिए हमने पुट कर दिया F A one, A two, A three, ये आपका अल्फा है प्लस बीटा, बीटा आपका क्या है B one, B two, B three. Again हम क्या करेंगे, इन दोनों का सम निकालेंगे जो कि कंपोनेंट वाइज है। So A one plus B one, A two plus B two, A three plus B three. Next देखिए हम क्या करेंगे। सो इसमें आपको इतना याद रखना है कि ये जो आपका गिवन फंक्शन दे रखा है, ये जो mapping के लिए ये आपका जो गिवन फंक्शन दे रखा है उसके अकॉर्डिंग आपको प्रूव करना है, जिसमें देखिए F A B C equal to A minus B A plus C. So इसके अकॉर्डिंग आपको प्रूव करना है। सो ये जो फंक्शन दे रखा है उसके हिसाब से हम इसको क्या लिख सकते हैं। ये आपका मान लो ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है। सो फर्स्ट आपका जो था ए माइनस बी था, सो ए माइनस बी हम लिख सकते हैं A one plus B one minus B आपका क्या है A two plus B two, उसी फंक्शन के हिसाब से ए माइनस बी। सो ये आपका ए था, ये आपका बी था, सो हमने लिख लिया A one plus B one minus A two plus B two. Again हम हमारा क्या था ए माइनस सी था, सो ए आपका क्या है A one plus B one, C आपका क्या है A three plus B three. So A one plus B one plus A three plus B three. So ये प्लस में था शायद, हाँ प्लस में था, सो ए प्लस सी हमारा हो गया A one plus B one plus A three plus B three. Next हम क्या करेंगे, इसमें देखिए अगर इसको हम सॉल्व करेंगे देन इस टाइप से आपका दोनों फंक्शन आ जाएंगे। जैसे देखिए A one minus A two B one A one minus A two, ये आपका आ जाएगा A one plus A three. So हमने इसको एक सेट ले लिया है, plus B one minus B two B one plus B three. So इसको भी एक हमने सेट ले लिया है। नेक्स्ट देखिए हम क्या करते हैं। सो देखिए इसको अगर फंक्शन, फंक्शन के हिसाब से अगर इसको डिनोट करना चाहते हैं तो इस टाइप से हम लिख सकते हैं F A one A two A three. ऐसा क्यों हमने लिखा, क्योंकि अगर function A one A two A three दे रखा है उसका वैल्यू हम इस टाइप से लिख सकते हैं A one minus A two A one plus A three, जो कि आपका अभी हमने देखा कि ये आपका था A one minus A two A one plus A three. So हमने इसको लिख लिया फंक्शन के हिसाब से F A one A two A three. उसी टाइप से हमने F B one B two B three भी हमने ले लिया। नेक्स्ट देखिए A one A two A three जो हमने सपोज किया था वी थ्री आर में, सो ये आपका अल्फा था, सो हमने लिख लिया F alpha plus and B, ये आपका B one B two B three जो था ये आपका बीटा था, सो हमने ले लिया F beta. So F alpha plus F beta आपने प्रूव कर लिया। फर्स्ट आपने लिया था F alpha plus beta, so हमने प्रूव कर दिया F alpha plus F beta. So हम सेकंड कंडीशन को प्रूव करेंगे। आपका जो फर्स्ट कंडीशन है ये प्रूफ हो चुका है। सेकंड कंडीशन आपका था F A alpha equal to A F alpha. So हम लेंगे F A into alpha, alpha आपका क्या था A one A two A three. So उन सभी का वैल्यू पुट करेंगे, ए इंटू ए आपका स्केलर से, अल्फा का वैल्यू पुट करेंगे A one A two A three. Next हम क्या करेंगे, ये जो स्केलर्स है इन सभी में मल्टीप्लाई कर देंगे। सो ये आपका हो जाएगा A into A one A into A two A into A three, जो हमने नीचे लिख दिया है। नेक्स्ट देखिए अगर ये फंक्शन दे रखा है, ये आपका मान लो ये आपका फंक्शन है जिसका तीनों एलिमेंट है A A A one A A two A A three. So अगर इसी फंक्शन के हिसाब से इसको लिखा जाएगा देन इसको इस टाइप से हम लिख सकते हैं A A one minus A A two, क्योंकि आपका अगर ए बी सी है देन फंक्शन, सो फंक्शन आपका था ए बी सी, सो इसको इस टाइप से लिखा जा सकता है A minus B A plus C, जो कि आपका गिवन फंक्शन था इस टाइप से। सो उसी टाइप से अगर हम इसको लिखेंगे, ये आपका ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है। सो ये आपका हो जाएगा A minus B, A A one minus A A two. Next आपका A plus C, A A one plus A A three. Next देखिए, इन सभी में अगर हम ए कॉमन ले जाएंगे देन ये आपका हो जाएगा A A into A one minus A two, A in A आपने इसमें कॉमन ले लिया है, देन ये आपका आ जाएगा A one plus A three. Next देखिए, इसको अगर हम फंक्शन के हिसाब से डिनोट करेंगे देन ये आपका आ जाएगा F A one A two A three, जो अभी हमने फर्स्ट देखा है। सो देखिए ये आपका आ जाएगा F A one A two A three, A one A two A three हमने अज्यूम किया था, ये आपका अल्फा है। सो हमने ले लिया A into F alpha. So ये सेकेंड कंडीशन को भी ये सेटिस्फाई कर जाता है। सो ये जो mapping है, ये जो फंक्शन है, ये आपका क्या हो जाएगा, linear हो जाएगा, hence it is linear. So ये था आपका कंप्लीट वीडियो linear transformation के ऊपर। अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम आए देन मुझे कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई जल्दी ही दे दूंगा। So thank you students, please like and subscribe my channel. Thank you.